स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बनाने वाले हैं इस तरीके से बैकपैक। तो बड़े दिनों से आप कह रहे थे कि स्कूल बैग या बैकपैक बनाना सिखाइए, तो आज वही वीडियो मैं लेके आई हूँ। तो बहुत सारी पॉकेट्स के साथ इस बैग को मैंने बनाया है और बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से स्टेप बाय स्टेप मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। और इसमें बहुत ज़्यादा स्पेस है, देखिए काफ़ी अच्छे साइज़ का मैंने बनाया है, एडजस्टेबल स्ट्रैप बनाए हैं, तो बिल्कुल मार्केट जैसे ये बैग बनता है और बहुत ही सुंदर लगता है। तो चलिए हम इसे बनाना सीखते हैं। तो देखिए इस तरीके से इसका लुक आता है एडजस्टेबल स्ट्रैप के साथ, और यहाँ पे एक बड़ी पॉकेट और उसके अंदर भी पॉकेट्स हैं। साइड पे बोतल वगैरह रखने के लिए भी पॉकेट है। एक पॉकेट यहाँ है, एक पॉकेट यहाँ है और एक बड़ी पॉकेट यहाँ है। तो काफ़ी अच्छे साइज़ का मल्टी पॉकेट्स के साथ बना है और बहुत ही इजी तरीका है इसे बनाने का। तो चलिए बिना डिले के हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस बैग को बनाने के लिए कोई भी आप कपड़ा ले सकते हैं। तो ये मैं इस तरीके से सूट वाला कपड़ा ले रही हूँ, थोड़ा सा सिंथेटिक मिक्स है और सबसे नीचे मैंने लाइनिंग रखी है, बीच में मैंने फॉर्म शीट रखी है और उसके ऊपर हम पिन लगा के सबसे पहले इसे सिलाई लगा के क्विल्ट कर लेंगे। तो जितने भी पीसेस आपको यूज़ करने हैं इस तरीके से क्विल्टेड पीसेस यूज़ करने हैं। अब हमें क्या करना है, ये जो हमने पीस क्विल्ट किया है इसे हम ऊपर से हल्की सी राउंड शेप दे देंगे। तो हम इसे कट कर लेंगे ऊपर की तरफ से राउंड शेप में। ये मैंने कट कर लिया। अब हमें क्या करना है, अब हम इस पे लगाएंगे पॉकेट। तो हमें दो पीसेस चाहिए, तो सेम साइज़ के दो पीसेस मैंने रेडी कर लिए हैं। अब हमें लगानी है इसके ऊपर पॉकेट। पॉकेट लगाने के लिए देखिए सेम फॉर्म शीट डाल के मैंने पीस रेडी किया हुआ है। इसके मेज़रमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे लगाना है दो इंच का कट, और दो इंच का कट लगाने के बाद हमें ज़िप लगानी है। तो ज़िप को हम पहले साइडों से फिनिश करेंगे कपड़े की पट्टी से। तो four inch by three inch की ये पट्टी ली है और इस तरीके से फोल्ड करते हुए आपको ज़िप को फिनिश कर लेना है साइडों से। दोनों तरफ से हम इसी तरीके से ज़िप को फिनिश कर लेंगे। तो दूसरी तरफ से फिनिश करने से पहले रनर को मैंने इंसर्ट कर लिया है और अब दूसरी तरफ से भी कपड़े की पट्टी से हम इसे फिनिश कर लेंगे। तो ये हमारी हो गई ज़िप फिनिश। अब हम ज़िप को इंसर्ट कर लेते हैं। सिलाई लगा ली, उसके बाद पलटते हुए आपको टॉप स्टिच लगा लेना है। दूसरी तरफ से भी आपको इसी तरीके से करना है। तो ये हमारी पॉकेट बनके रेडी हो गई है। तो अब हम इसे इसमें लगा लेंगे नीचे की तरफ कपड़ा। तो जो आपको कपड़ा लेना है वो नीचे की तरफ से वन इंच एक्स्ट्रा लेना है, ऊपर की तरफ सिलाई लगाते हुए अंदर की तरफ को आपको फोल्ड कर लेना है। तो इस तरीके से बनाएंगे तो आपकी बनेंगी इसमें दो पॉकेट्स। तो एक जिपर पॉकेट बनेगी और एक सिंपल पॉकेट बनेगी। अब हम इसे इसके साथ अटैच कर लेते हैं। इसे आपको रखना है और सिलाई लगा के तीन तरफ से रेडी कर लेना है। तो हमारी इसमें दो पॉकेट्स बन गई। अब हम यहाँ पॉकेट लगाएंगे तो जो हमारी पॉकेट लगी हुई है बिल्कुल उसी की सीध में साइड साइड से हम कट करके इसको अलग कर लेंगे। तो ये अप्रॉक्सीमेट ढाई इंच मेरा आया है और मैं इसे कट करके अलग कर लूँगी। अब यहाँ पे भी हम एक जिपर पॉकेट बनाएंगे तो इस ये वाले पीस में हमारी तीन पॉकेट्स बन जाएंगी।
तो अब ले ली है मैंने ज़िप और साइडों से उसे फिनिश कर लिया है। ज़िप मैंने 12 इंच की ली थी और उसके बाद साइडों से कपड़े की पट्टी से फिनिश किया है। अब हमें सीधी तरफ़ अंदर की तरफ़ रखते हुए इस पर सिलाई लगानी है और उसके बाद जैसे हम टॉप स्टिच लगाते हैं वो लगाना है। और फिर इसे दूसरी तरफ़ को रखते हुए हम इसके ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे और उसके बाद टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो ये हमारा बन गया, एक्स्ट्रा कट कर लेंगे। अब हम इसके अंदर के लिए बड़ी पॉकेट बनाते हैं। उससे पहले हम यहाँ पे वेलक्रो के दो पीसेस अटैच कर लेंगे। तो अब हम बना लेते हैं बड़ी वाली पॉकेट। तो बीच में मैंने इसमें राइस बैग यूज़ किया है और इसे क्विल्ट करके रेडी कर लिया है। और जो हमने पीस बनाया था वो रखना है और चारों तरफ़ आपको सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद इसे कट कर लेना है। तो इससे हमारी अंदर वाली ये बड़ी पॉकेट बन जाएगी। ये हो गया हमारा रेडी। अब हम ले लेते हैं इसका बैक पार्ट और इस पर हम लगाएँगे एक पॉकेट अंदर की तरफ़। उसके लिए मैंने इस तरीके से कपड़ा लिया है 11 इंच और ऐसे है 14 इंच और उसे भी क्विल्ट करके ऊपर से फोल्ड किया हुआ है। इसे हम रखेंगे अंदर की तरफ़ और यहाँ पे हम लगा लेंगे सिलाई। तो ये हमारी अंदर की तरफ़ वाली पॉकेट बन गई। अब हम बनाएँगे स्ट्रैप। तो स्ट्रैप बनाने के लिए मैंने 16 इंच इंटू फोर इंच के दो पीसेस लिए हैं। बीच में आपको रखनी है फॉर्म शीट या राइस बैग, कुछ भी रख सकते हैं। और उसके बाद फोल्ड करते हुए आपको इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो ये हमारी दोनों स्ट्रैप रेडी हो गई। अब हम इसे यहाँ से फोल्ड करते हुए दोनों पे सिलाई लगा लेंगे। उसके बाद हमें लेना है रेडीमेड स्ट्रैप मैं यूज़ कर रही हूँ और ये एडजस्टर यूज़ कर रही हूँ। ये मैंने पुराने बैग में से निकाला है एडजस्टर और उसे हम यहाँ पे रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमारा एक तरफ़ से अटैच हो गया। दूसरी तरफ़ से हमें एडजस्टेबल स्ट्रैप चाहिए। उसके लिए मैंने मार्केट वाली ही स्ट्रैप ली है। ये मैंने ली है सेवनटीन इंच और इसे आपको इस तरीके से इंसर्ट कर लेना है। और अगर आपको ये वाली स्ट्रैप लगानी नहीं आती तो आप किसी भी पुराने बैग में से देख सकते हैं। उसमें से देख के भी आप इसे अटैच कर सकते हैं। ये देखिए, जैसे इसे रेडी किया है वैसे ही आपको दूसरी वाली स्ट्रैप को भी रेडी कर लेना है। तो ये हमारी दोनों स्ट्रैप रेडी हो गई एडजस्टेबल। अब हम इसे ज्वाइन कर लेते हैं बैक पीस के साथ। तो हमें लेना है इसका सेंटर पॉइंट। सेंटर पॉइंट पे आपको निशान लगाना है और दोनों स्ट्रैप को रखते हुए आपको सिलाई लगा लेनी है। स्ट्रैप अटैच हो गई, यहाँ से दो इंच का निशान लगाना है और इस वाली स्ट्रैप को इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है। तो ये हमारी स्ट्रैप देखिए बिल्कुल अटैच हो गई।
अब हमें क्या करना है, अब हम इसका साइड वाला पोर्शन बनाएँगे। तो एक बार रफली हम इसका मेज़र कर लेते हैं कि कितना आ रहा है। तो ये मेरा आ रहा है फोर्टी सिक्स इंच, तो मैं दो इंच एक्स्ट्रा लूँगी फोर्टी एट इंच। तो forty eight inch into six inch की मैंने ये स्ट्रिप ली है साइड बनाने के लिए। अब ये लगेगी कैसे वो बता देती हूँ। पहले आपको इसे बीच में से फोल्ड करना है, सेंटर में से। उसके बाद यहाँ से जितनी भी आप साइड की ओपनिंग रखना चाहते हैं, जितनी भी साइड से ओपन रखना चाहते हैं, तो 11.5 इंच के करीब मैं ये साइडों से ओपन रखूँगी और इसे साइड में रखेंगे। 11.5 इंच पे निशान लगाएँगे और इसे हम कट करके अलग कर लेंगे। ये मैंने कट कर लिया। तो ये हमारे पास फोल्ड किया हुआ था, तो ये हमारा कुछ इस तरीके से कटिंग होके आएगा। मैं आपको दिखाती हूँ। एक पीस यहाँ लगेगा, एक यहाँ लगेगा। ये देखिए दोनों पीसेस, और ये वाला पीस इस तरीके से लगेगा। तो और ये हमारी साइड बन जाएगी। इसे हम साइड में रखते हैं और ये वाला ले लेते हैं बीच वाला, और इसमें हम लगाएंगे सेंटर पॉइंट लेते हुए आपको बीच में से कट कर लेना है और यहाँ पे हमें अटैच करनी है ज़िपर। तो ज़िप ले ली मैंने। ज़िप की सीधी तरफ आपको अंदर की तरफ रखनी है इस तरीके से और इस पर सिलाई लगा लेनी है। फिर आपको पलटते हुए इस पर टॉप स्टिच लगा लेना है। अब पलटते हुए टॉप स्टिच लगा लेना है। अब दूसरी तरफ से भी हम अटैच कर लेते हैं, सिलाई लगानी है, फिर पलटते हुए टॉप स्टिच लगा लेना है आपको। और उसके बाद इसमें दोनों तरफ से आपको रनर को इंसर्ट कर लेना है। तो एक रनर इस तरफ से, एक इस तरफ से, दो रनर हम इसमें इंसर्ट कर लेंगे। तो रनर हमारे इंसर्ट हो गए हैं, एक्स्ट्रा जिप कट कर ली है। अब ये जो साइड वाले पीसेस थे दोबारा से इनको इसी के साथ हम ज्वाइन कर लेंगे दोनों तरफ से। अब पाइपिंग से रफ एजिस को फिनिश कर लेंगे। रफ एजिस फिनिश हो गए हमारे। अब हमें क्या करना है, ऊपर की तरफ टॉप स्टिच लगाना है। उसके बाद आपको लेना है इसका सेंटर पॉइंट। ये लगा लिया मैंने सेंटर पॉइंट पे निशान। और अब हम इसके लिए बना लेते हैं पहले पॉकेट। तो पॉकेट बनाने के लिए मैंने दो कपड़े लिए हैं, बीच में राइस बैग डाल के सिलाई लगाई हुई है। ये मैंने लिया है टेन बाय टेन इंचज़ के। इससे हम जो साइड वाली वाटर बोतल वाली पॉकेट होती है वो बनाएंगे। तो ऊपर की तरफ हम इस तरीके से इलास्टिक लगाएंगे, अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए आपको इलास्टिक को डाल लेना है और सिलाई लगा लेनी है। ये सिलाई लगा ली। अब एक तरी एक तरफ से इलास्टिक को खींचते हुए जितना भी आपको चाहिए अपने हिसाब से रखते हुए एक्स्ट्रा इलास्टिक को कट कर लेना है और सिलाई लगा लेनी है। अब हम पॉकेट को अटैच कर लेते हैं। तो दो इंच का मैंने यहाँ पे निशान लगाया नीचे की तरफ से। पॉकेट को रखना है और नीचे की तरफ से आपको छोटी-छोटी प्लीट्स डालनी है इसमें। इससे बोतल रखने के लिए काफ़ी अच्छा वाइट स्पेस हमारा क्रिएट हो जाता है। ये देखिए, तो प्लीट्स डालते हुए हम इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेंगे।
तो पहले मैं पिनअप करके दिखा देती हूँ आपको, ये देखिए। अब आपको इस पर सिलाई लगानी है। तो ये हमारी सिलाई लग गई। अब ऊपर की तरफ़ करते हुए दोनों तरफ़ से आपको इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो ये हमारी पॉकेट बन के रेडी हो गई। सेम ऐसी ही पॉकेट मैंने दूसरी तरफ़ भी लगा ली है। तो दोनों तरफ़ पॉकेट रेडी हो गई। अब हम इसे ज्वाइन करते हैं अपने मेन पोर्शन के साथ। तो यहाँ से ले लेना है आपको इसका सेंटर पॉइंट। सेंटर पॉइंट पे निशान लगाने के बाद सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से मिलाना है और हमें इस पे पूरे पे सिलाई लगानी है। इस तरीके से अगर आप सिलाई लगाते हैं तो बहुत ईजिली सिलाई लग जाती है और आपको साइड में पता भी चल जाता है, अगर एक्स्ट्रा हो तो वो काटने में ईजी भी हो जाता है। तो ये लग गई हमारी एक तरफ़ सिलाई। अब दूसरे वाले पीस का भी आपको सेंटर पॉइंट लेना है और इसे रखना है इसके सेंटर पॉइंट से मिलाते हुए और इस पर भी हमें पूरे राउंड पे सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा होगा हम नीचे की तरफ़ से कट कर लेंगे और इसका बेस बनाएँगे। तो पिनअप कर लेते हैं हम इसे, ये देखिए। इस पर सिलाई लगा लीजिए। तो ये हमारी लग गई सिलाई। अब जितना भी आपका एक्स्ट्रा आता है उसे कट कर लीजिए और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ इसका हमें बेस कैसे बनाना है। अब बनाएँगे इसका बेस। उससे पहले हम इसे पाइपिंग से फिनिश कर लेंगे पूरा अच्छे से, दोनों तरफ़ से जो भी रफ एजेस हैं। तो सारे रफ एजेस फिनिश कर लेते हैं। तो ये मैंने सारे रफ एजेस फिनिश कर लिए। देखिए प्रॉपर फिनिशिंग के साथ बैग बन गया। अब हम बनाते हैं इसका बेस। तो बेस बनाने के लिए हमें ये विड्थ लेनी है 13.5 इंच और ऐसे 6.5 इंच। तो ये मैंने पीस रेडी कर लिया है बीच में फॉर्म शीट डाल के 13.5, 6.5 इंच। इसे हम नीचे की तरफ़ ज्वाइन कर लेंगे। तो पहले आपको दो साइड से ज्वाइन करना है, इस तरफ़ और इस तरफ़, दोनों तरफ़। तो ये दोनों तरफ़ सिलाई लगाने के बाद फिर आपको बाकी की दोनों तरफ़ सिलाई लगानी है। अब इसे भी रफ एजिस को हम सिंपल पाइपिंग वाली पट्टी से फिनिश कर लेंगे। तो ये हमने कर लिया पट्टी से फिनिश। तो हमारा बैग देखिए बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। अब हम इसे कर लेते हैं सीधा और फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसकी फाइनल लुक। तो काफ़ी अच्छे साइज़ में हमारा ये बैग बना है। ये देखिए, अगर आप लैपटॉप वगैरह यूज़ करते हैं तो लैपटॉप का लैपटॉप भी आपका इसमें ईजिली आ जाएगा, 15 इंच वाला आराम से आएगा। और ये देखिए पॉकेट्स कितनी सारी बनी है। ये देखिए मल्टी पॉकेट्स के साथ सिंपल और इजी तरीके से देखिए ये हमारा बैग बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो दोनों तरफ़ पॉकेट है बोतल रखने के लिए, एडजस्टेबल स्ट्रैप है। ये देखिए, तो ये है इसका फाइनल लुक। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you. ये देखिए मल्टी पॉकेट्स, यहाँ पे भी पॉकेट।